Hello friends and my student, pharmaceutical quality assurance BP606T के इस वीडियो में हम लोग Good Laboratory Practices में उसके Subpart G Protocol for and Conduct of a Non-Clinical Laboratory Studies के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हमारे Good Laboratory Practices GLP के तहत जो हमारा Non-Clinical Laboratory Studies होती हैं उसके हमारा जो प्रोटोकॉल है उसकी क्या-क्या गाइडलाइंस होती हैं, उसमें क्या-क्या चीजें इंक्लूडेड होती हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग Good Laboratory Practices के बारे में बात करते हैं तो इसके जो हमारे और पार्ट हैं उनके बारे में हम लोगों ने अभी तक बात किया है। आज हम लोग इसके जो हमारा होता है Subpart G उसके बारे में बात करेंगे। ये है हमारा वो Protocol for and Conduct of a Non-Clinical Laboratory Studies. तो जो हमारी यहाँ पे नॉन क्लिनिकल हमारी वो लेबोरेटरी स्टडीज होती हैं, अगर हम लोग उसके यहाँ पे प्रोटोकॉल के बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारी वहाँ पे स्टडी होती है, हर स्टडी का एक हमारे पास अप्रूव्ड और वो रिटर्न हमारे पास जो प्रोटोकॉल है वो वहां पे होना चाहिए और उसके अंदर यहाँ पे क्लियरली इंडिकेटेड होना चाहिए कि हमारा जो स्टडी है उसका ऑब्जेक्टिव वहां पे हालांकि क्या है और जो हमारी स्टडी है उसमें जो हमारे अलग-अलग जो हम लोग वहां पे मेथड्स यूज करते हैं उसको वहां पे प्रॉपरली अपने स्टडी को कंडक्ट करने के लिए वो सब वहां पे हमें रिटर्न फॉर्म में उसके अंदर होना चाहिए। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमारी स्टडी हो रही है हर स्टडी के लिए हमारे पास उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं और उनमें जो हम लोग अलग-अलग मेथड्स यूज करने वाले हैं उसका एक हमारे पास रिटर्न अप्रूव्ड प्रोटोकॉल वहां पे होना चाहिए। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा प्रोटोकॉल होता है हमारे नॉन क्लिनिकल जो लेबोरेटरी स्टडीज है GLP में, उनका हमारा एक तरह से वो क्या-क्या कंटेंट उसके अंदर होता है, आइए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो हमारा एक तरह से वो सबसे पहला कंडक्ट जो कंटेंट है वो क्या है कि जो भी हमारा होता है एक तरह से स्टडी उसका जो हमारा होता है पर्पज, वो उसके लिए हम एक वहां पे जो हमारा होता है डिस्क्रिप्टिव टाइटल या हम कह सकते हैं स्टेटमेंट वहां पे होना चाहिए, वो जो कि हमारी जो स्टडी है उसको प्रॉपरली वहां पे वो डिस्क्राइब करे। मींस वहां पे ऐसा टाइटल हमें अपना जो प्रोटोकॉल है उसका वहां पे इंक्लूड एक तरह से वो करना चाहिए जो कि हमारा जो स्टडी है उसको प्रॉपरली वहां पे डिस्क्राइब करने का एक तरह से काम करे कि अगर कोई वहां पे जो टाइटल है उसको एक तरह से पढ़ता है, देखता है तो उसको आइडिया हो जाए कि इसमें किस तरह की स्टडी, किस चीज पे स्टडी होने वाली है। उसके बाद में इस प्लेस पे हमारा एक तरह से अगला है कि जो भी हमारे वो टेस्ट और कंट्रोल हमारे आर्टिकल्स होते हैं उनका वहां पे प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन के लिए हम एक तरह से कह सकते हैं कि उसका वहां पे एक तरह से वो नाम वहां पे होना चाहिए। उसको हम लोग एक वहां पे देते हैं केमिकल अब्स्ट्रैक्ट जो हमारा नंबर होता है, या हम कह सकते हैं कि एक हम वहां पे वहां उसको वहां पे कोड नंबर प्रोवाइड करते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो जो भी हमारा टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स है उसका हमारा क्या नाम है और उसका जो हमारा होता है कोड वो हमें वहां पे इंडिकेट एक तरह से करना चाहिए, जिससे कि हम लोग जो भी हमारे टेस्ट और कंट्रोल आइटम है उनको वहां पे आसानी से आइडेंटिफाई हम लोग कर सके। उसके बाद में इस प्लेस पे क्या है कि जो भी हमारा वहां पे स्पॉन्सर होना चाहिए उसका वहां पे जो नाम है वो वहाँ पे इंक्लूड होना चाहिए। और जो हमारी वहाँ पे टेस्टिंग की होती है फैसिलिटी जहाँ पे टेस्टिंग हो रही है उसका एड्रेस भी वहाँ पे प्रॉपरली इंडिकेट होना चाहिए और उसका भी नाम यहाँ पे इंक्लूड होना चाहिए। तो जो भी हमारा प्रोटोकॉल है उसके ऊपर जो भी स्पॉन्सर्स हैं उनका भी नाम वहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए और जो टेस्टिंग हमारी फैसिलिटी है उसका नाम और एड्रेस हमारे प्रोटोकॉल के ऊपर प्रॉपरली वहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए। उसके बाद में जो हम लोग वहाँ पे टेस्ट एनिमल को उपयोग करते हैं उसके हम वहाँ पे वो कितना हमारा उसका वो नंबर है, उसका जो होता है हमारा एक तरह से बॉडी वेट का जो रेंज है वो वहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए। जो भी उसका वहाँ पे सेक्स है, स्पेसीज है या जो उसका स्ट्रेन है, हमारा जो वहाँ पे एनिमल है उसका जो हमारा एज है और उस, उसका जो हमारा होता है एक तरह से जो सोर्स ऑफ सप्लाई होता है उसको भी हमें वहाँ पे इंडिकेट करने की आवश्यकता होती है कि मीन्स जो भी हम टेस्ट एनिमल अपने Non-Clinical Laboratory Studies में यहाँ पे उपयोग कर रहे हैं उसमें हम लोग यहाँ पे एक, एक तरह से कितने नंबर एनिमल्स को उपयोग कर रहे हैं, उनका जो होता है बॉडी वेट का रेंज वो क्या है, वो मेल है कि एक तरह से फीमेल है, किस स्पेसीज के हैं, किस स्ट्रेन के हैं, उनका एज अप्रोक्सीमेटली वहाँ पे क्या है और उसको हमने एक तरह से कहाँ से एक तरह से खरीदा है, ये सब चीजें हमें वहाँ पे इंक्लूड करने की आवश्यकता होती है हमारे प्रोटोकॉल के अंदर। उसके बाद में हमारे जो होते हैं वो टेस्ट एनिमल, उनका जो हमारा आइडेंटिफिकेशन का वहाँ पे होता है प्रोसीजर कि किस तरह से हम लोग उनको आइडेंटिफाई करते हैं वो भी हमारे प्रोटोकॉल में क्लियरली वहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए। और जो भी हम एक्सपेरिमेंट वहाँ पे एक तरह से वो करने वाले हैं उसका जो हमारा डिस्क्रिप्शन है, हमारे एक्सपेरिमेंट का जो वहाँ पे डिजाइन है उसका डिस्क्रिप्शन भी हमारे प्रोटोकॉल में प्रॉपरली यहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए। उसके बाद में जो भी हम यहाँ पे एनिमल, अ, एक तरह से उपयोग करते हैं उसमें, अ, उनको हम लोग वहाँ पे जो हमारी डाइट है, अ, एक तरह से वो क्या वो सप्लाई करते हैं, जो भी हमारे टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स हैं उनका जो हम वहाँ पे यूज करते हैं एक तरह से हम कह सकते हैं सॉल्वेंट, उनको वहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं कि एक तरह से सॉल्युबलाइज वहाँ पे करने के लिए या टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स को वहाँ पे वो सस्पेंड वो करने के लिए हम जो भी सॉल्वेंट वहाँ पे उपयोग कर रहे हैं उसके भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे होना चाहिए। और इस कंडीशन में, अ, हम एक तरह से कह सकते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे वो कंटामिनेशन का एक्सेप्टेबल हमारा वो लेवल हो सकता है वो भी वहाँ पे प्रॉपरली उसका स्पेसिफिकेशन होना चाहिए। तो आसान तरीके से कहें कि जो भी हमारी स्टडी में हम अपने एनिमल्स को डाइट प्रोवाइड करते हैं उसका भी जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे प्रॉपरली होना चाहिए। टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स को प्रिपेयर करने के लिए जो हम लोग वहाँ पे सॉल्वेंट उपयोग करते हैं उनको वहाँ पे एक तरह से सॉल्युबलाइज वहाँ पे करने के लिए या जो भी हमारा सॉल्वेंट है उसके अंदर वो सस्पेंड, अ, वहाँ पे करने के लिए जो भी हम सॉल्वेंट यूज करते हैं उसका भी जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे प्रॉपरली होना चाहिए हमारे प्रोटोकॉल में। और जो भी हमारा एक्सेप्टेबल हमारे कंटामिनेशन की जो लिमिट्स हैं वो वहाँ पे प्रॉपरली स्पेसिफाई एक तरह से होना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारी अलग अलग हमारे टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स हैं, अगर उनका जो हमारा होता है एक तरह से वो डोज का वो लेवल है वो भी हमारे प्रोटोकॉल में प्रॉपरली इंडिकेटेड वहाँ पे होना चाहिए कि जो भी हम एनिमल उपयोग कर रहे हैं उसमें जो हमारा एक तरह से वो डोज का वहाँ पे वो लेवल जो हम लोग अपने एनिमल्स को वहाँ पे वो देने वाले हैं उसको भी हमें अपने प्रोटोकॉल में प्रॉपरली इंडिकेटेड यहाँ पे एक तरह से करना चाहिए। और इसको हम लोग इन द एम जी हम कह सकते हैं पर KG of the body weight के अनुसार हम लोग इसको यहाँ पे इंडिकेट करते हैं या किसी और अप्रोप्रिएट जो हमारी वहाँ पे एक तरह से यूनिट हो सकती है उनको हम लोग वहाँ पे इंडिकेट करके डोज का जो लेवल है वो अपने टेस्ट और कंट्रोल आर्टिकल्स का अपने प्रोटोकॉल में प्रॉपरली हम लोग वहाँ पे एक तरह से प्रोवाइड कराते हैं। और जो भी हमारा होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है कि हमारा जो वहाँ पे डोज है उसको हम लोग कितनी कितनी देर के बाद अपने जो टेस्ट और हमारा कंट्रोल आर्टिकल है उसका अपने एनिमल्स को वहाँ पे देंगे, वो भी हमारे प्रोटोकॉल में प्रॉपरली वहाँ पे इंडिकेटेड होना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो भी हम वहाँ पे वो टेस्ट एक तरह से करते हैं, जो भी हमारा वहाँ पे एनालिसिस होता है या जो भी हम वहाँ पे करते हैं एक तरह से वो मेजरमेंट्स करते हैं, उसकी जो हमारी होती है एक तरह से वो फ्रीक्वेंसी और उसका जो हमारा वहाँ पे टाइप होता है वो हमें वहाँ पे एक तरह से प्रॉपरली इंडिकेट करने की आवश्यकता होती है। तो आसान तरीके से कहें कि जो भी हम लोग एनिमल्स के ऊपर वहाँ पे टेस्ट वगैरह करने वाले हैं उसकी हमारी क्या फ्रीक्वेंसी या टाइप है उसको भी हम लोग अपने प्रोटोकॉल के अंदर प्रॉपरली इंडिकेट करते हैं। जो भी हमारी वहाँ पे एनालिसिस है उसका भी हमारी फ्रीक्वेंसी और टाइप वहाँ पे इंडिकेट करते हैं, या अलग-अलग जो हम लोग करने वाले हैं एक तरह से मेजरमेंट उसका भी जो फ्रीक्वेंसी और टाइप है वो हमारे हमें प्रोटोकॉल में इंडिकेट करने की आवश्यकता होती है। और जो हमारा यहाँ पे प्रोटोकॉल होता है उसका जो हमारा होता है रिकॉर्ड होता है उसको भी हमें प्रॉपरली यहाँ पे मेंटेन करने की आवश्यकता होती है कि जो भी हमारा वहाँ पे एक तरह से हम कह सकते हैं प्रोटोकॉल है उसकी अप्रूवल की वहाँ पे जो डेट है वो वहाँ पे इंडिकेटेड होनी चाहिए। ये जो हमारे स्पॉन्सर्स होते हैं वो अप्रूवल की जो डेट है वहाँ पे इंडिकेटेड एक तरह से करते हैं, और जो हमारा स्टडी का डायरेक्टर होता है वो वहाँ पे प्रॉपरली जो डेट है वो वहाँ पे इंडिकेट करता है, और उसका जो वहाँ पे वो सिग्नेचर होता है वो भी वहाँ पे हमें अपने प्रोटोकॉल में होना चाहिए। तो आसान तरीके से कहें कि जो भी हमारा है प्रोटोकॉल उसके ऊपर जो स्पॉन्सर्स हैं और जो वहाँ पे स्टडी का डायरेक्टर है वो प्रॉपर डेट और उनका जो होता है सिग्नेचर हमारे प्रोटोकॉल के ऊपर वहाँ पे एक तरह से होना चाहिए। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर जो हमारा वहाँ पे अप्रूव्ड एक तरह से प्रोटोकॉल होता है, अगर उसमें हम किसी भी प्रकार का कोई वहाँ पे करते हैं वो चेंज करते हैं या प्रोटोकॉल में किसी भी प्रकार का होता है वो रिवीजन होता है, तो उसको भी हमें प्रॉपरली वहाँ पे डॉक्यूमेंटेड करने की आवश्यकता होती है। और ये जो चेंज हो रहा है उसको हमारा स्टडी का जो डायरेक्टर है वो वहाँ पे प्रॉपरली करता है, वो साइंड एक तरह से करता है कि ये जो हमारा वहाँ पे हुए हैं वो चेंज हुए हैं, उनका हमारा क्या वहाँ पे एक तरह से वो रीजन था वो वहाँ पे इंडिकेट करते हैं। अगर हमने अपनी जो प्रोटोकॉल है, अप्रूव्ड हमारा प्रोटोकॉल है, उसमें किसी भी प्रकार का वहाँ पे वो रिवीजन किया है तो उस कंडीशन में जो हमारा स्टडी का डायरेक्टर होगा वो उसको प्रॉपरली वहाँ पे ऑथराइज करने का काम करेगा, उसके ऊपर साइन करने का काम करेगा। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं अबाउट द वो conduct of non clinical laboratory studies. तो जो हमारी नॉन क्लिनिकल लेबोरेटरी स्टडीज होती हैं उनको हम लोग किस तरह से यहाँ पे कंडक्ट एक तरह से करते हैं, उसके लिए हमारी क्या गाइडलाइंस होती हैं, अगर हम लोग एक तरह से उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि अगर कोई भी हमारी नॉन क्लिनिकल जो लेबोरेटरी स्टडी होती है उसको हम लोग उसी कंडीशन में वहां पे कंडक्ट करने का काम करते हैं। जब उसका जो हमारा होता है एक तरह से वो प्रोटोकॉल वो वहां पे हम लोग प्रॉपरली हम लोग प्रिपेयर कर लेते हैं, उसके बाद ही हम लोग स्टडी करने का काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं या हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे होता है प्रोटोकॉल उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग अपनी स्टडी को नॉन क्लिनिकल लेबोरेटरी स्टडी को यहाँ पे कंडक्ट करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर इस प्लेस पे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो भी हमारे वो क्लिनिकल यहाँ पे ऑब्जर्वेशंस आते हैं, हमारा जो होता है वो टेस्ट एनिमल, उसके ऊपर हमारे वो जो भी क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन वहाँ पे आते हैं उसको भी हमारा जो स्टडी का प्रोटोकॉल है उसके अंदर हम लोग प्रॉपरली वहां पे वो डॉक्यूमेंटेड एक तरह से करते हैं कि जो भी हमने स्टडी किया उसके हमारे जो ऑब्जर्वेशन होते हैं, वो रिजल्ट्स होते हैं, जो भी चीजें हैं उनको हमें अपने जो स्टडी का प्रोटोकॉल है उसमें प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड करने की आवश्यकता होती है। तो इस कंडीशन में जो भी हमारा स्टडी है उसके जो हमारे स्पेसिमेंट्स होते हैं, जो भी हम लोग वहाँ पे जो सैंपल्स है वो वहाँ पे एक तरह से वो कलेक्ट करते हैं, उनको हमें प्रॉपरली वहाँ पे वो लेबल करने की वहाँ पे जो है आवश्यकता होती है, जिससे कि जो भी हमारा वहाँ पे टेस्ट का सिस्टम है या जो हमारी स्टडी है या स्टडी का जो हमारा वो नेचर है या जो हमारा वहाँ पे एक तरह से वो डेटा वो कलेक्शन है उसको हम लोग प्रॉपरली वहाँ पे आइडेंटिफाई वहाँ पे कर पाएँ। इसलिए जो भी हम लोग स्पेसिमेन या सैंपल्स अपनी स्टडी में वहाँ पे कलेक्ट करते हैं उसको हम लोग प्रॉपरली लेबल भी करने का यहाँ पे काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग हमारे जो क्लिनिकल ऑब्जर्वेशंस होते हैं वो जिनको हम लोग अपने स्टडी में वहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं या उनको हम लोग वहाँ पे वो निकालते हैं, उनको भी हमें वहाँ पे प्रॉपरली जो उसका रिकॉर्ड है उसको वहाँ पे रिकॉर्डेड करने की एक तरह से आवश्यकता होती है। और ये जो हमारे वो रिकॉर्ड्स होते हैं ये जो हमारा एक तरह से होते हैं वो पैथोलॉजिस्ट होते हैं, उनको हम लोग वहाँ पे अवेलेबल एक तरह से वो कराते हैं, जिससे कि जो हमारा होता है हिस्टो हमारा पैथोलॉजी परफॉर्म करता है, जो भी हमारे होते हैं यहाँ पे पैथोलॉजिस्ट, तो उनको हम लोग जो भी हमारे स्टडी के ऑब्जर्वेशंस हैं उनको भी वहाँ पे प्रोवाइड करने का काम करते हैं, जिससे कि वो जो वहाँ पे जो डाटा वहाँ पे वो निकालते हैं दूसरे में जो उसका वहाँ पे हमारा वो कोरिलेशन होता है, हमारी वो दोनों एक तरह से वो डाटा में उसको वहाँ पे करने का काम करते हैं। तो आसान तरीके से कहें कि जो भी हमने स्टडी वहाँ पे किया उसके जो हमारे ऑब्जर्वेशंस आए, उसके बाद में जो भी हमारे वहाँ पे होते हैं एक तरह से पैथोलॉजिस्ट होते हैं जो हिस्टो जो पैथोलॉजी है उसको वहाँ पे करने का काम करते हैं, तो वो स्टडी के ऑब्जर्वेशन का रिकॉर्ड हम लोग उनको वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं और वो जो वहाँ पे स्टडी करते हैं उससे हमारी जो पहले की स्टडी है उसको वहाँ पे कोरिलेट, उनके बीच में कोरिलेशन डेवलप करने का, इस्टेब्लिश करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे वो रिकॉर्ड होता है वो वहाँ पे वो किस डेट को एक तरह से वो जनरेट होता है, इसको भी हम लोग प्रॉपरली वहाँ पे मेंटेन करने का काम करते हैं कि जो भी हमने स्टडी किया उसके जो भी हमारे ऑब्जर्वेशन आ रहे हैं हर प्लेस पे हम लोग जो हमारी डेट है वो हम लोग यहाँ पे इंक्लूड करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं कि अगर हमारी जो एंट्रीज होती हैं, जो भी हम लोग वहाँ पे ऑब्जर्वेशन हमारे आते हैं उसकी जो वहाँ पे एंट्री करते हैं, अगर उसमें हमें एक तरह से किसी भी प्रकार का जो चेंज है अगर करने की आवश्यकता होती है तो उस कंडीशन में हम इस चीज़ का वहाँ पे एक तरह से ध्यान रखते हैं कि जो भी हमारी ओरिजिनल एंट्री हमने पहले की है जिसको हम या, अब यहाँ पे चेंज कर रहे हैं उसको हम लोग ऑब्सक्योर एक तरह से वो वहाँ पे वो ना हो, वो वहाँ पे वो छुपे ना, उस पर एक हल्का सा एक तरह से कट करते हैं और उसके बाद में हम लोग उसके जो प्लेस है उस पर वहाँ पे अपनी जो चेंज हमारा डाटा है वो वहाँ पे इंटर कर देते हैं, जिससे कि ये आसान हो कि इससे पहले जो हमारा डाटा था वो क्या था और चेंज होने के बाद में हमारा क्या डाटा हुआ। तो उस कंडीशन में हम लोग जो भी हमारा होता है एक तरह से वो रिकॉर्ड जिसे हमें चेंज करना है उसको हम लोग हल्का सा कट करते हैं और उसके ऊपर फिर जो भी हमारा वो न्यू एक तरह से एंट्री है वो वहां पे हम लोग करने का एक तरह से काम करते हैं। और इस कंडीशन में जो भी हमारा ऑथराइज वहां पे एक तरह से हम कह सकते हैं पर्सन होता है जो कि वो वहां पे जो चेंज है वो वहां पे कर रहा है, तो वो उस चीज को वहां पे इंडिकेट करता है कि उसका जो हमारा वो रीजन है वहां पे उसको वो चेंज करने का वो एक तरह से क्या था जिसके कारण की जो चेंज है उसको किया गया, और वो फिर वहां पे जो उसका वो सिग्नेचर होता है वो वहां पे करने का काम करता है, वो जिससे कि जो भी हमारी न्यू एंट्री है वो प्रॉपरली ऑथराइज हो जाए, उसके लिए फिर से वो वहां पे जो सिग्नेचर है वो करने का काम करता है। तो I think so जो हमारा ये है एक तरह से वो सब पार्ट आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। जो GLP का हमारा ये वाला पार्ट था आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी कहीं इसमें कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना आप लोग बिल्कुल भी ना भूलें। ये जो हमारा है जीएमपी, ये, हम कह सकते हैं बहुत जल्दी ही आपका जो ऐप है उसके ऊपर भी वहां पे आने वाला है और आप लोग इसको ऐप से भी जो भी पीडीएफ वगैरह है डाउनलोड वहां पे कर सकते हैं, वीडियोस वगैरह भी वहां पे देख सकते हैं। Thank you.